Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. शुरुआत करेंगे इंडिया विक्स के साथ में, जो सोलह पॉइंट सेवन थ्री के आसपास काम करता हुआ नजर आ रहा है। सत्रह के नीचे लगभग लगभग चार दिन के बाद में क्लोज होता हुआ नजर आ रहा है। डेफिनेटली एक पॉजिटिव साइन इसे माना जाना चाहिए, कल के मुकाबले पाँच परसेंट कम है। निफ्टी कल का हैमर बनाने के बाद चार्ट के ऊपर में आज अठारह हज़ार दो सौ अड़सठ के आसपास में क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा था, उसके बाद में गैप थोड़ा नीचे की तरफ देख फिसलता हुआ दिखा, लेकिन फिर अठारह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर जाके कंफर्टेबली क्लोज होता हुआ नजर आया हुआ है। निफ्टी फ्यूचर अठारह हज़ार तीन सौ पचास के पास में आज निफ्टी फ्यूचर के अंदर प्रीमियम बढ़ता हुआ नजर आया हुआ है, जिससे ये समझ में आ रहा है कि निफ्टी फ्यूचर के अंदर में डेफिनेटली बाइंग की गई है। बैंक निफ्टी इकतालीस हज़ार दो सौ अड़तीस के आसपास की क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा है और डेफिनेटली बैंक निफ्टी फ्यूचर के अंदर में भी आपको प्रीमियम देखने को मिल रहा है आज के दिन में। ओवरऑल दिन पॉजिटिव था। पिछले दो तीन दिनों से निफ्टी को बैंक निफ्टी ने सपोर्ट कर रखा हुआ था। आज बैंक निफ्टी थोड़ा सा लड़खड़ाते हुए नजर आया। Definitely volatile session low range के अंदर में इकतालीस हज़ार से इकतालीस हज़ार पाँच सौ के बीच में काम करता हुआ आज के दिन में दिखा हुआ है। आ, किस तरह का डेरिवेटिव डेटा बन के आ रहा है वो समझना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि जिस तरह का मूवमेंट हुआ है, अगर डेटा में थोड़ा सा चेंजेस होता तो ज्यादा कुछ अच्छा समझ में आता, बट डेटा सरप्राइजिंगली लगभग लगभग वैसा ही दिख रहा है। एक बार उसे समझने की कोशिश करेंगे। चार्ट के ऊपर में निफ्टी और बैंक निफ्टी को भी समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसके पहले समझ लेते हैं कि आज के दिन में हमने कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था। कल के वीडियो में मैंने मेंशन किया था निफ्टी अठारह हज़ार एक सौ पचास का कॉल ऑप्शन हमने बाय किया था, एक सौ अस्सी के टारगेट के लिए हमने बाइंग की थी इसके अंदर में। आज के दिन में इसे हमने स्क्वायर ऑफ लगभग लगभग अस्सी परसेंट का यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक किया हुआ है। डेफिनेटली रिस्की ट्रेड था, क्योंकि जब अठारह हज़ार पचास के आसपास में निफ्टी कॉल कर रहा था तब ये ट्रेड कर रहा था, उस टाइम पे ये ट्रेड हमने इनिशिएट किया हुआ था। ओवरऑल टेन थाउजेंड रुपीज में ट्रेड लिया गया था, एट थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट हुआ। टोटल प्रॉफिट अभी तक इस प्रोग्राम के माध्यम से एट लगभग eight lakh thirty six thousand के आसपास का, सेवेंटी फोर परसेंट का सक्सेस रेशियो। और अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर हैं तो आपको डेफिनेटली ये सारे ट्रेड्स आपके व्हाट्सएप पे मिल रहे होंगे। अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ताकि मेरी टीम लाइव मार्केट में ये ट्रेड्स आपके मोबाइल पे डिलीवर कर सके। नंबर है eight two nine one eight zero two nine two six. अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए आप W W W dot smart traders club dot com भी विजिट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी। पिछले दो तीन दिनों में बैंक निफ्टी ने बढ़िया मूव दिखाया था, आज संभलते हुए नजर आया है।
Kotak Mahindra bank के रिजल्ट आए हैं, बेहतरीन रिजल्ट आए हैं, तो कल बैंक निफ्टी पे क्या असर हो सकता है और at the same time Nifty क्या अठारह हज़ार चार सौ के आसपास जाते हुए नजर आ रहा है कि नहीं, डेरिवेटिव डेटा क्या सजेस्ट कर रहे हैं और स्टॉक कौन सा हमें लेना चाहिए, इन सब चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे अलग अलग वीडियोस के अंदर में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले Nifty and bank Nifty के बारे में। डेरिवेटिव डेटा ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, ऊपर कार्ड पे क्लिक करके देख सकते हैं। Nifty and bank Nifty के बारे में बात करें, let's let's start with the Nifty. So Nifty के बारे में बात करें तो आज निफ्टी ने बैंक निफ्टी को आउट परफॉर्म किया, जो पिछले तीन दिनों से बैंक निफ्टी कर रहा था, आज वो निफ्टी करता हुआ नजर आया। डेफिनेटली uh, रिलायंस का कंट्रीब्यूशन आया था, आई सी आई सी आई बैंक जो कल अच्छा कंट्रीब्यूट किया था बैंक निफ्टी में, वो थोड़ा सा नीचे जाते हुए नजर आया था। लेकिन फिर भी अभी ऐसा बोलना कि ब्रेकआउट आया है या अभी ऐसा बोलना कि शायद रिकवरी हो गई है, थोड़ा सा जल्दीबाजी होगा। क्यों जल्दीबाजी होगा पहले उसे समझने की कोशिश करिए। क्लोजिंग कहाँ हुई है? लगभग लगभग अठारह हज़ार दो सौ सरसठ, दो सौ अड़सठ के आसपास में, यानी लगभग लगभग इस रेजिस्टेंस लेवल के आसपास से आपने क्लोज किया। दिन के दौरान अठारह हज़ार तीन सौ के आसपास गया था, पार किया था, वो भी सच्चाई है। फिलहाल इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करता है, या मैं ऐसा बोलूं जिस तरह से ये डाउनवर्ड आपको एक you know falling veg देखने को मिल रहा था, उसी तरह से एक, एक अपवर्ड आपको वेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर इस वेज का ब्रेकआउट होता है तो अठारह हज़ार तीन सौ चौरासी यानी लगभग लगभग हंड्रेड पॉइंट अप, या वहां से भी हंड्रेड पॉइंट यानी अठारह हज़ार चार सौ चौहत्तर, अठारह हज़ार चार सौ पचासी के आसपास का, या पाँच सौ बोल लीजिए, उसके आसपास का लेवल देखने को मिल सकता है। सो, कल दो लेवल पे नजर रखिएगा। पहला लेवल आपके सामने जो नजर आना चाहिए वो अठारह हज़ार तीन सौ का। अगर कल शुरुआती एक घंटे के अंदर आप अठारह हज़ार तीन सौ जो कि काफी नजदीक है उसके ऊपर टिक जाते हैं तो आप अठारह हज़ार चार सौ पचास तक के लक्ष्य के लिए एक बार काम कर सकते हैं। रुकावट आपके सामने आएगी अठारह हज़ार तीन सौ चौरासी, तीन हज़ार माफ कर तीन सौ पचास के आसपास एक बार आपको रुकावट देखने को जरूर मिलेगी। इसे क्रॉस करेंगे तो शॉर्ट कवरिंग मिलेगी, वो डेटा मैं ऑप्शन चेन पे आपको बताऊंगा। फाइनल टारगेट अठारह हज़ार चौहत्तर के आसपास बनता हुआ नजर आ सकता है। क्या कल के दिन पॉसिबल है? जरूर पॉसिबल है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। आप अगर एक दिन के अंदर में दो सौ पॉइंट का तीन सौ पॉइंट का फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो तो तीन सौ पॉइंट का गेन क्यों नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो अठारह हज़ार तीन सौ अस्सी, अठारह हज़ार तीन सौ पचास एक रुकावट, फाइनल टारगेट अठारह हज़ार चार सौ चौहत्तर के आसपास का बनता हुआ नजर आ सकता है। नीचे की तरफ किस लेवल पे आपका नजर होना चाहिए? आइडली स्पीकिंग जो नजर होगी वो लगभग लगभग हंड्रेड पॉइंट नीचे अठारह हज़ार एक सौ नब्बे के लेवल पे एक बार नजर होनी चाहिए। अठारह हज़ार एक सौ नब्बे के ऊपर और अठारह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर आप जब तक काम करते रहेंगे, स्पेशली अठारह हज़ार दो सौ पचास तक आप जब तक काम करते रहेंगे तब तक चांसेस आपके अठारह हज़ार पाँच सौ टारगेट के बनते हैं। सो ट्रेड क्या करना चाहिए? अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो ये ट्रेड आपके लिए है, यानी अठारह हज़ार दो सौ पचास के आसपास में पोजीशन बना लीजिए। अठारह हज़ार एक सौ सेवेंटी का मैं स्टॉप लॉस रखूंगा, थोड़ा सा स्टॉप लॉस हंटिंग से बचने के लिए। एंड ऊपर की तरफ जो आपका टारगेट बनेगा वो अठारह हज़ार तीन सौ पचास का ले लीजिए, अठारह हज़ार तीन सौ अस्सी, अठारह हज़ार तीन सौ पचास, three fifty already mention होगी, फोर फिफ्टी के आसपास का है और एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड या फोर नाइंटी आप लिख सकते हैं। इन लेवल्स के लिए आप काम कर सकते हैं अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर है। अगर एग्रेसिव ट्रेडर नहीं है तो ऐसा वेट करना प्रीफर करते हैं तो वेट करिए, हो सकता है आपको एटीन थाउजेंड वन नाइंटी के आसपास का लेवल एक बार देखने को मिल जाए। और अगर मिलता है एटीन थाउजेंड वन नाइंटी के आसपास का लेवल देखने को मिलता है, बाय करिए, क्योंकि वोलेटाइल सेशन हो रहे हैं। आज भी हमें लोअर लेवल एटीन थाउजेंड वन hundred के आसपास के लेवल देखने को मिले हैं। अगर एटीन थाउजेंड वन नाइंटी का लेवल मिल जाता है सो एटीन थाउजेंड एटी के आसपास का स्टॉप लॉस लगाना है आपको। और ट्रेड कहां पे करना, मतलब ऊपर की तरफ जो आपका टारगेट बनता हुआ नजर आएगा, पहला छोटा टारगेट एटीन थाउजेंड टू फिफ्टी का बनेगा। उसके बाद में जो टारगेट यहाँ पे आपको सजेस्ट किए गए हैं eighteen thousand three fifty, eighteen thousand eighty, three forty four, ये देखने को मिलेगा। अगर आप कंजर्वेटिव हैं तो ये ट्रेड सही है, और अगर आप इसके अंदर में थोड़ा सा और सेफ गेम खेलना चाहते हैं सो आप इसे नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट मंथ के एक्सपायरी के लिए खरीदिए। अभी तक जो देखा गया है, जिस तरह से एफ आई आई पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, वो ये नॉर्मली हिस्टोरिकली यही देखा गया है कि जब मंथ खत्म हो जाता है तब वो पार्टिसिपेट करना चालू करते हैं। सो अगर उनका पार्टिसिपेशन आता है तो आपको एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं अगले हफ्ते। सो उस हिसाब से तो आप कंजर्वेटिव व्यू लेके आप काम कर सकते हैं। Option Chain पे नजर डालिए, अच्छा मूवमेंट आज देखने को मिला। इनफैक्ट मॉर्निंग के एक घंटे के अंदर में जो मूवमेंट दिख रहा था उसके अंदर में एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के अंदर में अनवाइंडिंग देखने को मिल रही थी जो बुल्स को सपोर्ट कर रही थी। एक शार्प डिक्लाइन एटीन थाउजेंड वन hundred के आसपास एंड then sharp recovery, बढ़िया रिकवरी मैं इसे बोलूंगा जो देखने को मिला। हमने क्लोजिंग कहां दी है, लगभग लगभग एटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास की बात करेंगे, जहां पे आपको कॉल साइड के अंदर में वन लाख फोर थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा और पुट साइड में लगभग लगभग उसका fifty percent almost forty six thousand five hundred lot का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। क्या समझ के जाना चाहिए, पहले तो चारों क्वाड्रेंट पे नजर डालेंगे तो ये क्लियर कट दिख रहा है कि क्वाड्रेंट वन के अंदर इवन टू के अंदर में भी कुछ हद तक लॉन्ग बने हुए हैं जो कि बुल्स को सपोर्ट करते हैं, and quadrant three and four के अंदर में राइटिंग हुई है जो भी बुल्स को ही सपोर्ट करते हैं। सो अनवाइंडिंग देखिए बढ़िया हुई है अनवाइंडिंग। सो एटीन थाउजेंड से लेके आपको एटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड तक, उसके नीचे भी अनवाइंडिंग एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक अनवाइंडिंग होते हुए नजर आ रही है। यहां से राइटर्स भागते हुए नजर आ रहे हैं और ये राइटर्स शिफ्ट होते हुए कहां दिख रहे हैं, ये राइटर्स आपको शिफ्ट होते हुए दिख रहे हैं इन लेवल्स के आसपास में। सो एटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे नाइनटीन थाउजेंड लॉट का ओपन इंटरेस्ट की राइटिंग का राइटिंग होना, एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का राइटिंग होना, ये अपने आप में थोड़ा सा ये दिखा रहा है कि पुट राइटर्स एक्टिव होते हुए दिख रहे हैं। नेक्स्ट दो दिन देखने लायक होगा। हो सकता है बैंक निफ्टी एक बार एटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी क्लेम करता हुआ आपको नजर आ जाए ये दो दिनों के अंदर में। इन लेवल्स पे ध्यान रख के काम किया जा सकता है। छोटा रेंज जो समझ में आ रहा है एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड से एटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी मुझे लग रहा है ये देखने को आपको मिल सकता है। उससे बड़ी रेंज एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड से eighteen thousand five fifty, eighteen thousand hundred की हो सकती है और उससे बड़ी रेंज आपको एटीन थाउजेंड से एटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी की इस वीक के अंदर में नेक्स्ट दो दिनों के अंदर में देखने को मिल सकती है, पॉसिबिलिटी बनती है। अनवाइंडिंग अगर देखने को मिली जिस तरह से एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड पे लगभग लगभग आपको थर्टी परसेंट के आसपास आप बोल सकते हैं पोजीशंस खाली हुई हैं। उसी तरीके से अगर कल अठारह हज़ार तीन सौ पचास, जो मैंने यहाँ पे आपको बोला कि अगर अठारह हज़ार तीन सौ पचास के ऊपर टिकता है मार्केट तो आपको अठारह हज़ार तीन सौ और अठारह हज़ार दो सौ में राइट अनवाइंडिंग देखने को मिलेगी और इसी के साथ में अठारह हज़ार चार सौ एंड पाँच सौ पे भी अनवाइंडिंग देखने को मिलेगी, जिसके चलते हुए अठारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार चार सौ पचास के लेवल्स पॉसिबल बनते हैं। सो थोड़ा सा कॉशियस, इन लेवल्स पे ध्यान रखें, इन लेवल्स पे ध्यान रखें आप निफ्टी के अंदर पोजीशन बना सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात करते हैं, एक्सिस बैंक का बढ़िया रिजल्ट आया हुआ है। सो हो सकता है कल गैप अप ओपनिंग मिले, हो सकता है आपको लाइफ टाइम हाई के आसपास की ओपनिंग मिले, इकतालीस हज़ार छह सौ के ऊपर की ओपनिंग मिले। और अगर इकतालीस हज़ार छह सौ के ऊपर की ओपनिंग मिलती है तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल बनेगा वो चौवालीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास का बनेगा। थ्री इन that case आप अगर नीचे की तरफ थोड़ा सा मिले, मैं आ, ये एक्सपेक्ट करके आपको ये पोजीशन बता रहा हूं कि हो सकता है कल गैप अप ओपनिंग देखने को आपको मिल जाए एक्सिस बैंक के रिजल्ट पे। सो इकतालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास के अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर हैं उसके आसपास अगर डिप मिलता है तो बाय करने की कोशिश करिएगा। इकतालीस हज़ार तीन सौ या let's say to fifty का लगा लेते हैं, टू फिफ्टी के आसपास का स्टॉप लॉस लगा लीजिए एंड ऊपर की तरफ टारगेट आप बयालीस हज़ार भी कर सकते हैं। बयालीस हज़ार गए थे क्या? नहीं, अभी तक गए नहीं थे बयालीस हज़ार, लेकिन एक साइकोलॉजिकल लेवल है बयालीस हज़ार की आप बात कर सकते हैं। उसके पहले इकतालीस हज़ार आठ सौ पे आप नजर रख सकते हैं एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए। अगर आप कंजर्वेटिव ट्रेडर हैं तो आपने कल अगर ट्रेड बनाया रहेगा, आज के दिन में माफ करें ट्रेड बनाया रहेगा तो आपको डेफिनेटली ट्रेड मिला था, स्टॉप लॉस इतने हुआ है, ऊपर की तरफ तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट आपने बुक भी किया रहेगा। आ, थोड़ा सा अगर कंजर्वेटिव ट्रेडर है तो वेट करिए, क्योंकि ये जो सीजन है वो रिजल्ट्स का चल रहा है और रिजल्ट्स बढ़िया आ रहे हैं, जिसके चलते हुए बैंक निफ्टी न्यूज के दम पे जंप कर रहा है। कभी कभी ऐसा होता है कि बढ़िया रिजल्ट आने के बाद में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। अभी तक उसका शिकार बैंक निफ्टी होता हुआ नजर नहीं आया हुआ है, अगर हुआ तो प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। सो कंजर्वेटिव ट्रेडर है तो लेवल्स का वेट करिए। चालीस हज़ार सात सौ पचास सही बताऊं तो ये सही जगह है जहां पे आपको बाय करना चाहिए। स्टॉप लॉस कहां पे लगाना चाहिए? स्टॉप लॉस लगाना चाहिए चालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास में, और ऊपर की तरफ जो टारगेट आपका बनेगा वो टारगेट लगभग लगभग forty one thousand, forty one thousand three hundred and forty one thousand six hundred के आसपास का एक रेंज बनता हुआ दिख रहा है। एंड उसके ऊपर अगर जाएंगे तो forty one thousand eight hundred का ऑलरेडी हमने टारगेट लिया हुआ है एंड then आप फोर्टी टू थाउजेंड। इन सब लेवल्स के बारे में आप डिस्कस कर सकते हैं, इन सब लेवल्स का वेट कर सकते हैं, लेकिन वही फॉर्मूला यहाँ पे भी यूज करना है जो निफ्टी के अंदर में, यानी क्या, यानी आपको इस अगर कंजर्वेटिव ट्रेडर है तो इस वीक के अंदर में नहीं, अगले वीक की एक्सपायरी के लिए ट्रेड करिएगा, थोड़ा सा ज्यादा पॉसिबिलिटी बनता है इस लेवल्स के आने के। ऑप्शन चेन देख लीजिए, ऑप्शन चेन में क्या हुआ, वही जो कल निफ्टी में होता हुआ नजर आया, यानी टाइम डीके होता हुआ दिखा। Forty one thousand two thirty eight के आसपास की क्लोजिंग है। Ideally speaking forty one thousand two hundred thirty eight तो फोर्टी वन एकदम बीचों बीच क्लोज हुआ है।
एट the money तो दोनों तरफ नहीं ले पाएंगे। सो, समझ लेते हैं जो फाइव हंड्रेड का मल्टीपल है वहां पे डेटा कैसे बने हुए हैं। फोर्टी वन थाउजेंड पे पुट साइड में सिक्सटी फोर थाउजेंड लॉट का ओपन इंटरेस्ट और उसी के साथ में फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे नजर अगर डालेंगे so you will see forty seven thousand six hundred seventy four lot का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। अब एग्जैक्टली ये है क्या? एग्जैक्टली आप ये समझ में आ रहा है कि जिस तरफ में मूवमेंट हो रहा है उसी तरफ में आपको थोड़ा बहुत ओपन इंटरेस्ट भी मूव होता हुआ नजर आए। इवन फोर्टी थाउजेंड पे भी नजर डालिए, sixty one thousand seventy five, थोड़ा सा इंपॉसिबल है फोर्टी थाउजेंड इस वीक में, तो चलिए उसकी बात नहीं करेंगे। Forty thousand five hundred, forty one thousand की बात कर लीजिए, अच्छा सपोर्ट है। अगर ऊपर की तरफ आप देखते हैं तो forty one thousand five hundred पे आपको लगभग लगभग फिफ्टी फोर थाउजेंड लॉट का ओपन इंटरेस्ट एंड उसके ऊपर अगर हम देखते हैं तो हमें लगभग लगभग sixty one thousand three hundred and thirty two lot का open interest forty two thousand पे नजर आ रहा है। सो ओवरऑल अगर समझने की कोशिश करें, थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग बाकी है जो राइटिंग होते हुए नजर आई हुई है फोर्टी वन थाउजेंड के ऊपर में forty five thousand one sixty lot के आसपास थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे बाकी है। अगर कल गैप अप ओपनिंग होता है तो शॉर्ट कवरिंग के सहारे आप फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास में जाते हुए नजर आ सकते हैं। छोटी रेंज फोर्टी वन थाउजेंड से फोर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच की हो सकती है, अपॉर्चुनिटी दे सकती है आपको ये। बड़ी रेंज फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके फोर्टी टू थाउजेंड के बीच की आपको देखने को मिल सकती है। थोड़ा सा मूवमेंट बढ़ा तो आप तीन सौ चार सौ पॉइंट और भी आइदर साइड मूवमेंट कर सकते हैं। This all about bank Nifty. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। At the same time thank you very much for watching this video. Hope आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, साथ में आप प्लेटिनम मेंबरशिप का भी बेनिफिट ले रहे होंगे। होप आने वाला वीक, आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.